देश की जनता की यात्रा सुलभ बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश में इंफ्रास्ट्रक्चर के सुधारीकरण के लिए railway sector में विस्तार करते हुए देखे जा रहे हैं। भारत में 2014 में प्रतिदिन 4 किलोमीटर की दर से पटरियाँ बिछाई जाती थीं, जो अब बढ़कर 15 किलोमीटर प्रतिदिन हो गई है। देश के इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में आवश्यक विकास किया जा सके, इसके लिए हाल ही में वित्तीय वर्ष 2025 के लिए घोषित हुए पूर्ण बजट के दौरान इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ग्यारह दशमलव एक एक लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, जिसका एक बड़ा हिस्सा रेलवे के विस्तार पर भी खर्च होने वाला है। बचत घोषणा के पश्चात भारतीय रेलवे के लिए पहले घोषणा शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाली कैबिनेट मीटिंग के दौरान की गई, जिसमें देश के आठ रेलवे प्रोजेक्ट के लिए मंजूरी दे दी गई है। Railway sector के लिए चौबीस हजार करोड़ खर्च होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार ने शुक्रवार को कैबिनेट मीटिंग का आयोजन किया था, जिसका नेतृत्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। कैबिनेट मीटिंग में कई बड़े फैशनों पर चर्चा देखने को मिली थी। मीटिंग के समाप्त हो जाने के पश्चात घोषणा की गई कि सरकार के द्वारा आठ नई railway sector line project के लिए अनुमति प्रदान कर दी गई है, जिसको लेकर सरकार का कहना है कि इन प्रोजेक्ट्स के धरातल पर उतरने के पश्चात देश में रेलवे की कनेक्टिविटी में सुधार देखने को मिलेगा। जिसकी अधिक जानकारी देते हुए रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा बताया गया है कि विकसित किए जाने वाले railway sector projects के निर्माण के लिए चौबीस हज़ार छह सौ सत्तावन करोड़ रुपए का खर्च आवंटित किया गया है। ये सभी प्रोजेक्ट्स 2030-2031 तक पूरा होंगे। Railway sector projects का निर्माण उड़ासी, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, झारखंड, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल में किया जाएगा, जिनकी सहायता से इन राज्यों के चौदह से भी अधिक जिले कर होने वाले हैं। प्रोजेक्ट के पूरे हो जाने के पश्चात ये देश के रेलवे नेटवर्क में 900 किलोमीटर का इजाफा करेंगे। 510 गांवों को होगा सीधा फायदा। सरकार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार रेलवे के प्रोजेक्ट के तहत चौंसठ नए स्टेशन विकसित किए जाएंगे, जिनसे 510 गांव की कनेक्टिविटी में सुधार तो होगा ही, इसके साथ साथ 40 लाख से भी अधिक की आबादी पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा बताया गया है कि इन प्रोजेक्ट की सहायता से सात सौ सड़सठ किलोग्राम कार्बन उत्सर्जन में कमी लाई जा सकेगी, जो लगभग 30 करोड़ पेड़ लगाने के बराबर है। इन कंपनियों को होगा फायदा। विकसित किए जाने वाले ये सभी प्रोजेक्ट्स देश की स्वदेशी कंपनियों के द्वारा विकसित किए जाने वाले हैं। सरकार के द्वारा अभी तक इन प्रोजेक्ट को विकसित करने वाली कंपनियों के नाम उजागर नहीं किए गए हैं, लेकिन ऐसी उम्मीद है कि आने वाले दिनों में सरकार जल्द ही रेलवे निर्माण के क्षेत्र से जुड़ी हुई कंपनियों के नाम घोषित करेगी, जिनमें देश की राष्ट्रीय स्तरीय रेलवे निर्माण कंपनियों के साथ साथ राज्य स्तरीय रेलवे निर्माण कंपनियां भी देखने को मिल सकती है, जिनमें rail Vikas Nigam limited, Titagarh rail systems, IRFC, Jupiter wagons, BEML limited जैसी कंपनियां देखने को मिल सकती हैं।
अगर इनमें से किसी भी कंपनी को मैसेज किए जाने वाले प्रोजेक्ट्स के ऑर्डर की प्राप्ति होती है तो इन कंपनियों के Stock में तेजी देखने को मिल सकती है, क्योंकि बीते कुछ सालों में देश में विकसित किए जाने वाले रेलवे प्रोजेक्ट को प्राप्त करने वाली कंपनियों के Stock में गजब की तेजी देखने को मिली है। डिस्क्लेमर, आपने जो न्यूज़ पढ़ी उसका मकसद केवल आपको जानकारी देना है। हमारी channel Equity News stock market के कंपनी की latest news, bonus, dividend IPO की इंफॉर्मेशन देने का काम करती है। भारतीय Share Market जोखिम के अधीन होता है, जिसे आपका आर्थिक नुकसान हो सकता है, जिससे निवेश करने से पहले किसी विशेष सलाहकार की सलाह लेना आवश्यक है और हमारी चैनल सेबी द्वारा रजिस्टर्ड भी नहीं है।